नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुमित चौधरी और Success Plus Academy के प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं the dark ages of Europe के बारे में, यानी मध्यकालीन युग को यूरोप का अंधकार युग क्यों कहा जाता है। इसके ऊपर एक बहुत बड़ी डिबेट है जिसमें इतिहासकार आपस में बटे हुए हैं। बहुत सारे इतिहासकारों का ऐसा मानना है कि मध्यकालीन युग में यूरोप का कोई भी विकास नहीं हुआ, इसमें ना कोई साइंटिफिक डेवलपमेंट हुआ है, ना कल्चरल डेवलपमेंट हुआ है, बल्कि यूरोप इस दौर में वॉर, सिविल वॉर्स, पेंडेमिक से जूझता रहा है और लोगों का भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा शोषण हुआ है। तो इस पीरियड को वो लोग अंधकार युग के नाम से जानते हैं। लेकिन बहुत सारे ऐसे इतिहासकार भी हैं जो इस मत से सहमत नहीं हैं। उनका मानना है कि एक बहुत लंबे पीरियड को, मध्यकालीन युग जो कि एक 900 साल का पीरियड था, इसको अंधकार युग का नाम दे देना बहुत ही गलत होगा और ये बहुत ही नेगेटिवली पेंट किया है आपने इतिहास को, इसलिए आप इसको अंधकार युग नहीं कह सकते, क्योंकि इस समय ऐसा नहीं है कि बिल्कुल भी डेवलपमेंट नहीं हुआ। यहाँ पे आर्ट, कल्चर और लिटरेचर का इस दौर में भी एक पूरा का पूरा विकास हुआ है, लेकिन आप उसको इग्नोर कर रहे हैं। तो दोनों ही जो इतिहासकार हैं उनके क्या मत हैं उसको एग्जाम्पल के थ्रू देखेंगे और इस डिबेट को हम समझेंगे कि क्या मध्यकालीन युग को अंधकार युग कह देना सही है या गलत है। इतिहास के एक लंबे दौर को, जो कि लगभग पाँचवीं शताब्दी से लेकर चौदहवीं शताब्दी के बीच का पीरियड है, लगभग 900 साल का पीरियड है, इसको अंधकार युग क्यों कहते हैं और क्या उनके लॉजिक्स हैं और क्या इसके अगेंस्ट में लॉजिक्स हैं। तो बेसिकली इस पीरियड को मिडल एज कहा जाता है या Feudal Period भी कहा जाता है। डार्क एज का जो पीरियड है इसको मिडल एज कहना ये तो सभी मानते हैं। तो इस एरा को जो इतिहासकार डार्क एज कहते हैं उनका मानना है कि ये पूरा का पूरा पीरियड जो है इसमें लड़ाइयाँ चलती रही हैं, सिविल वॉर चलते रहे हैं, ignorance का पीरियड रहा है, पेंडेमिक्स चलते रहे, रहे हैं, जैसे Black Death जैसे पीरियड्स रहे हैं, ऐसी पेंडेमिक्स चलते रहे हैं। उसके अलावा प्लेग आता रहा है बार बार, और यहाँ पे कोई भी साइंटिफिक और कल्चरल डेवलपमेंट भी आपको देखने को नहीं मिलता, इसीलिए इस पीरियड को ये लोग डार्क एज कहते हैं। तो ये टर्म कहाँ से आई और क्यों आई, इसके बाद की बात हम समझेंगे। लेकिन कौन सा पीरियड है जिसको डार्क एज कहा जाता है? देखिए, रोमन अंपायर का जो फॉल हुआ 476 एडी में, आप जानते हैं वेस्टर्न रोमन अंपायर जो था उसका फॉल हो गया था। जो जर्मनिक ट्राइब्स थी उन्होंने उसके ऊपर बार बार इन्वेजन किए और लास्ट जो राजा था रोमनस अगस्टस, उसको तख्त से हटा दिया था 476 में, और वहां पे जर्मनिक ट्राइब का जो एक लीडर था ओडोसर, वो आके बैठ गया था। उसके बाद का जो पीरियड है उसमें आपको इस यूरोप के एक बहुत बड़े भाग में, जो कि जहां पे आप जानते हैं रोमन एम्पायर का राज हुआ करता था, वहां पे पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी देखने को मिलती है और जो पीरियड है उसमें चेंजेस आपको देखने को मिलते हैं। तो उसी पीरियड से लेके आगे आने वाला जो समय है इटालियन Renaissance का जो पीरियड हुआ, जिसको हम आने वाले वीडियो में पढ़ने वाले हैं, ये जो पीरियड है ये फोर्टीन सेंचुरी से लेके सेवनटीन सेंचुरी का जो पीरियड है ये Renaissance का पीरियड था, पुनर्जागरण का पीरियड था। वहां तक का जो पीरियड है लगभग 900 साल का जो टाइम है उसको डार्क एज के टर्म पे देखा जाता है। लेकिन जैसा कि मैंने कहा, बहुत सारे इतिहासकार इस बात से बिल्कुल भी एग्री नहीं करते। उनका मानना है कि हो सकता है चीज़ें पॉलिटिकली अनस्टेबल हों, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हों जो कि सही नहीं थी उस समय के लिए, लेकिन उतार चढ़ाव तो हर जनरेशन में आता है और हर सालों में आता है, हर सेंचुरी में आता है। इसका मतलब आप ऐसा नहीं कह सकते कि वो पूरा का पूरा पीरियड है वो अंधकार युग है, वो डार्क एज है, ऐसा नहीं है। तो इसमें हम देखते हैं कि दोनों का, दोनों ही टाइप के जो इतिहासकार हैं उनका क्या मानना है। सबसे पहले बात करते हैं कि ये जो Dark Ages जो शब्द है, ये जो टर्म है, ये किसने कॉइन करी? तो ये करी थी एक व्यक्ति थे, इटालियन स्कॉलर थे फोर्टीन सेंचुरी के, जिनका नाम था फ्रांस्केओ पेट्राका, पेट्राका, पेट्रार्क भी इनको कहा जाता है। तो ये पेट्रार्क जो हैं ये इटालियन स्कॉलर थे। इन्होंने जब उस समय के लिटरेचर वर्क को पढ़ रहे थे ये, तो इनका मानना था कि पुराने समय में जब रोमन सभ्यता अपने पीक पे थी, लैटिन लिटरेचर हुआ करता था, और ग्रीक सभ्यता अपने पीक पे थी, ग्रीक लिटरेचर था, वो तो बहुत गजब का लिटरेचर था, और आज का जो लिटरेचर है वो तो बिल्कुल भी उसके सामने नहीं टिकता। इसीलिए उस लिटरेचर के कंपैरिजन के आधार पर इन्होंने कहा कि जो अभी का जो टाइम है, मतलब इनके जो समय का टाइम है फिफ्थ सेंचुरी से लेकर फोर्टीन सेंचुरी का जो टाइम इन्होंने कहा, उसको इन्होंने डार्क एज ऑफ लिटरेचर कह दिया एक तरह से, कि बेसिकली लिटरेचर का कोई यहाँ पे अच्छा टाइम नहीं आया इस पूरे के पूरे दौर में। उसके बाद ये जो टाइम है इसको आने वाले जो इतिहासकार हैं उन्होंने सिर्फ लिटरेचर से न जोड़ के ये देखा कि ये सिर्फ लिटरेचर की ही बात नहीं है, बाकी जो चीज़ें हैं उसमें भी इतना अच्छा डेवलपमेंट नहीं हुआ, चाहे फिलोसॉफी की बात हो, चाहे आर्ट की बात हो, चाहे आर्किटेक्चर की बात हो, या फिर किसी भी दूसरी चीज़ों में साइंस की बात हो। तो ये एक पूरा जो टाइम है 900 से नहीं 500 से लेके 1400 साल के बीच का, लगभग 900 साल का जो टाइम है, उसको इन्होंने बहुत सारे जो इतिहासकार पेट्रार्क की बात से एग्री करते थे उन्होंने कह दिया कि ये तो पूरा ही डार्क एज है, इसमें ना केवल लिटरेचर का बल्कि बाकी सभी आर्ट की जो चीज़ें हैं उनका भी ज़्यादा विकास नहीं हुआ है एज कंपेयर टू जो पुरानी रोमन और ग्रीक सिविलाइजेशन थे उनके कंपैरिजन में। तो ये बात इन्होंने कही, मैं आपको आगे एग्जाम्पल के थ्रू भी दिखाऊंगा कि क्या-क्या बातें कही हैं इन्होंने। उसके बाद जो डेट्स की बात है कि क्या 500 से लेकर 900, ऐसा तो है नहीं कि 500 वाला साल आया और उस समय आर्ट और लिटरेचर और आर्किटेक्चर का काम होना बंद हो गया और 1400 आते ही अचानक से शुरू हो गया। तो ऐसा तो है नहीं कि डेट्स जो है वो एकदम फिक्स हैं, ऐसा नहीं है। तो डेट्स की जो स्क्रूटनी है वो बहुत सारे इतिहासकार करते हैं। उनका मानना है कि देखिए ऐसा नहीं है कि पूरे के पूरे टाइम में कुछ भी यहाँ पे डेवलपमेंट नहीं देखने को मिलता है। कई सारे इतिहासकार ऐसे हैं जो मानते हैं कि भाई इस टाइम पे ये ठीक बात है कि पुराने टाइम के कंपैरिजन में, क्लासिकल एरा के कंपैरिजन में कम विकास हुआ है, लेकिन पूरा का पूरा ये 900 साल में ऐसा नहीं हुआ है। कुछ इतिहासकार इस टाइम को रेस्ट्रिक्ट करते हैं और उनका कहना है कि फिफ्थ सेंचुरी से लेकर टेंथ सेंचुरी तक के बीच का जो टाइम है उस समय हम मान सकते हैं कि बहुत कम विकास हुआ है और उस टाइम को आप डार्क एज कह सकते हैं, लेकिन फोर्टीन सेंचुरी तक इस टाइम को नहीं खींचा जा सकता। तो ये डेट, डेट्स की बात हो गई, डेट्स इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन अब इस डिबेट के ऊपर आते हैं कि क्या ये जो मिडल एज थी, ये जो मेडाइवल पीरियड था, इसको डार्क एज कहना चाहिए या नहीं कहना चाहिए। ये जो इसको डार्क एज कहने वाले इतिहासकार हैं वो किस बातों को देख के इसको डार्क एज कहते हैं।
आपको पुराना ग्रीक सिविलाइजेशन याद होगा, हमने ग्रीक सभ्यता का पूरा इतिहास पढ़ा है और बहुत सारे फिलोसोफर्स की बायोग्राफी भी करी है। आपको याद होगा यहाँ पे अरिस्टोटल, प्लेटो, सोक्रेटिस जैसे बड़े-बड़े महान फिलोसोफर्स हुए हैं, पॉलिटिकल थ्योरिस्ट हुए हैं, उसके अलावा साइंटिफिक थ्योरिस्ट हुए हैं। अरिस्टोटल को आप जानते हैं, उनको फादर ऑफ पॉलिटिकल साइंस कहा जाता है, फादर ऑफ बायोलॉजी कहा जाता है। आप जानते हैं कि सोक्रेटिस को दुनिया के सबसे महान फिलोसोफर्स में से एक माना जाता है, प्लेटो को भी माना जाता है। तो बड़े-बड़े हुए हैं। उसके अलावा बहुत बड़े-बड़े मैथमेटिशियंस हुए हैं, पाइथागोरस को आज भी आप पढ़ते हैं, हीरोन को पढ़ते हैं, उसके अलावा यूक्लिड को पढ़ते हैं, यूलर को पढ़ते हैं। ये बड़े-बड़े ये ऐसे साइंटिस्ट हुए हैं, मैथमेटिशियंस हुए हैं और एक बहुत बड़ी विरासत थी ग्रीक सोसाइटी की, जिसको हमने पढ़ा था ग्रीक सोसाइटी के इतिहास में। तो इनका बहुत ही रिच कल्चर था, बहुत ही रिच इनका पूरा का पूरा एक तरह से आप लिगेसी आप मान सकते हैं। उसी तरीके से अगर आप रोमन सिविलाइजेशन को पढ़ते हैं तो उनका भी एक बहुत ही डिटेल आपको ओवरव्यू देखने को मिलता है, चाहे उनका आर्किटेक्चर हो जिसमें आपको ये कॉलेजियम जैसी बिल्डिंग्स दिखती हैं, उनका जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर ढांचा जो था जिसमें रिपब्लिक का स्ट्रक्चर पहले से था उनके पास, और पूरा का पूरा उन्होंने इतने बड़े कॉन्टिनेंट पे उन्होंने राज किया है, तीन महाद्वीपों पे राज किया है। आपको पता है, मैंने आपको मैप्स में बताया था जब मैं पिछले वीडियोस बना रहा था रोमन सिविलाइजेशंस के बारे में। तो वहाँ पे एक बहुत ही रिच लिगेसी थी रोमन सिविलाइजेशन की। लेकिन उसके बाद जब रोमन सभ्यता का अंत हुआ और रोमन एम्पायर का फॉल होता है चार सौ छिहत्तर में, तो उसके बाद एक बहुत ही बड़ा पॉलिटिकल शिफ्ट आपको देखने को मिलता है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी आपको देखने को मिलती है, जिसकी वजह से जो इतिहासकार हैं वो एकदम से उनको चेंज देखने को मिलता है। उसके अलावा यहाँ पे अगर बात करें लिटरेचर की, तो ग्रीक सोसाइटी में आपको पता है होमर ने दो किताबें लिखी थी, इलियाड और ओडिसी। इलियाड और ओडिसी के ऊपर हमने ट्रोजन वॉर की जो इतिहास है, ट्रॉय, फॉल ऑफ ट्रॉय है, उसकी कहानी पढ़ी थी। और ये जो किताबें हैं ये इतनी महत्वपूर्ण हैं पूरी की पूरी ग्रीक सभ्यता में, जैसे कि महाभारत और रामायण जो है हमारे यहाँ पे हिंदुइज्म में इंपॉर्टेंट है। तो वो जो किताबें हैं इलियाड और ओडिसी, और जिस तरीके से इन किताबों को लिखा गया, जो पोएट्री, जो शब्दों का गठजोड़ इसमें है, वो बहुत ही कमाल का है। इसी तरीके से अगर आप इधर वर्जिल को पढ़ेंगे, जो कि एक लैटिन कवि थे, जो इधर पूरे के पूरे रोमन साम्राज्य में इनकी बहुत ही धाक थी, एनियाड नाम की इन्होंने किताब लिखी। ये रोमन लोगों के लिए वैसी किताब है जैसे कि होमर की ये जो इलियाड और ओडिसी है। तो यहाँ पे बहुत यहाँ पे अच्छा आप लिटरेचर देखने को आपको मिलता है पुराने समय में। लेकिन बाद में जब ये क्लासिकल एरा के बाद रोमन और ग्रीक सोसाइटीज जो सिविलाइजेशंस हैं उनका पतन होता है, उनका डिक्लाइन होता है, उसके बाद इतना आपको यूनिलेटरली आपको अच्छा नहीं देखने को मिलता है, ये इन इतिहासकारों का मानना है। चार सौ छिहत्तर में ये बहुत बड़ी घटना हुई, जैसा कि मैंने कहा fall of Rome, Roman empire जो है वो खत्म हो गया था यहाँ पे। और यहाँ पे वो जर्मनिक ट्राइब्स हैं, उन्होंने आके अपना डेरा जमा लिया था छोटे छोटे बहुत सारे किंगडम्स बन गए थे, फ्रैंकिश किंगडम, यहाँ पे गोथ्स के अलग अलग किंगडम बन गए थे, यहाँ पे पेपल्स स्टेट बन गए थे, जहाँ पे पोप का राज हुआ करता था रोम वाले इलाके में। उसके अलावा यहाँ पे जर्मनिक ट्राइब्स के जर्मन स्टेट्स बन गए थे। होली रोमन एम्पायर का जो इतिहास है वो हमें रिसेंटली हमने पढ़ा है। तो ये सब चीज़ें यहाँ पे हो रही थी। तो इस वजह से इतिहासकारों ने कहा है कि जब ये जो पीरियड आया रोमन अंपायर के फॉल के बाद का टाइम आया, उसके बाद तो आपको कंप्लीटली वॉर ही वॉर देखने को मिलते हैं। बहुत सारी लड़ाइयाँ दिखती हैं, इंटरनल लड़ाइयाँ अलग दिखती हैं, सिविल वॉर्स दिखते हैं, फॉरेन इन्वेजन्स आपको अलग अलग दिखते हैं, हुन्स के अटैक्स आपको देखने को मिलते हैं, बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं। उसके बाद ओटोमन अंपायर के जो अटैक्स हैं वो भी यूरोप की तरफ देखने को मिलते हैं आपको। तो बहुत सारी ऐसी वॉरिंग स्टेट पीरियड आ गया। उसके बाद क्रूसेड्स का पीरियड आ गया, जिसमें आपको देखते हैं कि एक हज़ार छियानवे से लेके जो इलेवन सेंचुरी और से लेके थर्टीन सेंचुरी के अर्ली पीरियड तक जो है धर्म युद्ध लड़े गए। क्रूसेड्स क्या हुए थे बेसिकली, पोप ने यहाँ से कहा रोम से कभी हमें जेरूसलम के ऊपर अपना कंट्रोल करना है, और यहाँ के सभी राजाओं को उसने कन्विंस किया कि जेरूसलम तो क्रिश्चियन के धर्म के लिए एक बहुत ही होली लैंड है और आज के समय ये इस्लामिक रूलर्स के पास में है, तो हमें तो हमारी धरती को वापस लेना है, हमारी होली लैंड है, हमारे लिए प्रेस्टीज की सवाल है ये। तो ये यूरोप के लोग जो है वो पोप की बातों में आके और इनके ऊपर बार बार अटैक करने लग गए, अटैक करने लगे। तो ये भी जो पीरियड है जो बहुत ही ऐसा पीरियड है, बहुत ही ब्रूटल पीरियड है, इसमें लोगों का बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। और पोप की जो डोमिनेंस है वो यहाँ पे पूरे के पूरे पीरियड में आपको देखने को मिलती है। क्रिश्चियन रिलीजन में आपको जानते हैं कि उस समय जो पांचवीं शताब्दी से आसपास का जो समय है वहां से पोप का जो डोमिनेंस है वो बढ़ने लगता है। आप जानते हैं कि पहले जब रोमन सिविलाइजेशन हुआ करता था, रोमन एम्पायर हुआ करता था, इतना बड़ा रोमन एम्पायर हुआ करता था। मैं अगर आपको इस मैप को बताऊं कितना बड़ा रोमन सिविलाइजेशन था, रोमन यहाँ तक फैले हुए थे, इतना बड़ा, तीन महाद्वीपों तक फैले हुए थे। उस समय उनका धर्म जो है पहले क्रिश्चियनिटी नहीं हुआ करता था, उनका एक अलग ही पॉलीथिस्टिक रिलीजन हुआ करता था, जिसके ऊपर हमने वीडियो बनाया था। उसके बाद उन्होंने क्रिश्चियनिटी को अपनाया लगभग थर्ड सेंचुरी में जाके, फोर्थ सेंचुरी के शुरुआत में जाके। तो उसके बाद धीरे धीरे जो है क्रिश्चियनिटी अपने पीक पे पहुंचता गया। उसके बाद पोप की डोमिनेंस बढ़ती गई और पोप जो है वो है हर चीज में अब जो है वो अपना डोमिनेंस दिखाने लग गया। वो स्टेट में भी अपनी जो है पॉलिसीज को एक तरह से दबाव डालने लग गया कि सत्ता और जो चर्च है, धर्म और जो राजनीति है वो एक दूसरे में घुस गई थी अब। और सत्ता में आप जानते हैं कि जब मैंने होली रोमन एम्पायर का इतिहास पढ़ाया था उसमें भी बताया था कि एम्परर वर्सेस पोप दोनों में कौन सुपीरियर है। तो इसके ऊपर भी बहुत लंबे समय तक लड़ाइयां चलती रही हैं, बहुत ही लोगों ने आपस में लड़ाइयां लड़ी हैं, इंटरनल वॉर्स हुए हैं, जो पोप के समर्थक थे वो लड़ते थे, इधर एम्परर के समर्थक थे वो लड़ते थे। तो ऐसा पीरियड चलता रहा। और उसके बाद एक बात ये भी चलती रही कि इंटेलेक्चुअल प्रोग्रेस को पूरी तरीके से दबाया गया, उसका बहुत ही ज़्यादा तरीके से शोषण किया गया। जब मैं आपको पढ़ा रहा था कि निकोलस कोपरनिकस ने जब अपना सिद्धांत दिया था, हीलियोसेंट्रिक मॉडल दिया था, उसने कहा था कि सूर्य जो है वो केंद्र में है, धरती इसके चारों तरफ चक्कर लगाती है, सारे के सारे ग्रह जो हैं वो सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं। चर्च ने इसका विरोध किया। चर्च ने कहा कि आप इस बात को कैसे कह सकते हैं, क्योंकि आप जानते हैं धर्म की एक अलग फिलोसॉफी होती है। धर्म कहता है कि धरती जो है वो केंद्र में है और धरती के चारों तरफ ही सब कुछ चक्कर लगाता है, सूर्य भी धरती के चारों तरफ चक्कर लगाता है। पहले ये विचारधारा थी, चर्च की भी यही विचारधारा थी, इस फिलोसॉफी में मानते थे। क्योंकि जो जियोसेंट्रिक मॉडल है, जो धरती को केंद्रित करके बोलता है, उसमें धर्म की जो फिलोसॉफी है उसको वो बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती है वो बात, क्योंकि धर्म के हिसाब से जो धरती है उसको पूरा का पूरा बनाया है, ईश्वर ने बनाया है, ईश्वर ने धरती को केंद्र में रख के बनाया है, उसका पूरा का पूरा जो एंगल है वो सोचना ही अलग हो जाता है, उसमें साइंस होती नहीं है, आप जानते हैं माइथोलॉजी होती है। तो कोपरनिकस ने जब इस मॉडल को दिया तो कोपरनिकस को बहुत ज़्यादा शोषित किया गया, चर्च ने इसकी बातों को नहीं माना और इसको पनिश किया गया। दूसरी तरफ गैलीलियो गैलीली ने भी इस मॉडल को सपोर्ट किया और बहुत सारी ऐसी थ्योरीज दी जो कि चर्च की विचारधारा के खिलाफ थी। तो गैलीलियो का भी बहुत ज़्यादा प्रोसिक्यूशन हुआ है। आपको जानते हैं कि गैलीलियो कितने महान वैज्ञानिक थे, जिनको फादर ऑफ मॉडर्न साइंस कहा जाता है, फादर ऑफ मॉडर्न फिजिक्स कहा जाता है। तो ऐसे ऐसे लोग हुए हैं, लेकिन फिर भी हुए हैं, ऐसा नहीं है कि कोई हुआ ही नहीं है, लेकिन बहुत सारे और साइंटिस्ट हो सकते थे, लेकिन चर्च के दबाव में और चर्च के डर से उन लोगों ने अपना काम करना छोड़ दिया, अपने साइंटिफिक रिसर्च को वहीं पे छोड़ दिया, क्योंकि कोई भी चर्च के खिलाफ नहीं जा सकता था इस दौर में। चर्च का इतना ज़्यादा डोमिनेंस हुआ करता था, चाहे आप आम लोगों की उसमें देख लो, लाइफ में देख लो, या फिर सत्ता में देख लो, राजा के ऊपर भी दबाव हुआ करता था। यहाँ पे आप जानते हैं कि क्रूसेड्स भी हुए हैं, धर्म युद्ध भी हुए हैं। तो बेसिकली आप देखते हैं कि चर्च का और पोप का जो प्रभाव है वो बहुत ज़्यादा था। और बेसिकली ऐसा नहीं है कि क्रिश्चियन रिलीजन ऐसा सिखाता था, लेकिन पोप जो है वो अपने हाथ में पूरी की पूरी उस डोमिनेंस को ले लेते थे और उनके हिसाब से ही चलना पड़ता था। पोप ने जो कह दिया वो सही है, पोप ने जो गल, कह दिया गलत है तो वो गलत है, ये चीज़ होती थी। लेकिन बहुत सारे लोग जो इतिहासकार इस चीज़ों के अगेंस्ट में हैं वो कहते हैं कि ये पूरा का पूरा पीरियड डार्क एज नहीं है, इसको आप नेगेटिवली पेंट कर रहे हैं। उनका क्या मत है उसको भी समझते हैं। तो एक इतिहासकारों की पहली तो ये बात कहना है कि देखो, एक लंबा दौर जो है आपने उसको डार्क एज कह दिया, जो कि एक बहुत ही गलत है, आपने उसको लेबलाइज कर दिया और जर्नलाइज कर दिया। ऐसा नहीं होता है। हर दौर में कुछ अच्छी घटनाएं होती हैं, कुछ बुरी घटनाएं होती हैं, कुछ अच्छा समय आता है, कोई वॉर का पीरियड आता है, कुछ साइंस और इन फील्ड में डेवलपमेंट में आपको देखने को मिलता है। तो अगर आप बात करें जैसे रोमन अंपायर का अंत हो गया था, लेकिन बेजेंटाइन अंपायर चल रहा था, और मैंने बेजेंटाइन अंपायर जब आपको पढ़ाया था तब उसमें कहा था कि बेजेंटाइन अंपायर का जो आर्किटेक्चर वर्क है वो बहुत ज़बरदस्त है, बहुत ही शानदार है और उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है और उन्होंने काम किया। लेकिन वो यूरोप के हिस्सों में ज़्यादा फैला हुआ अंपायर नहीं था। वो आप जानते हैं कि बेजेंटाइन बाद में फैला, तो ज़्यादातर उसका हिस्सा जो है वो एशिया में ही था, तो इसलिए जो है उसको ज़्यादा ये लोग उसमें सम्मिलित करते नहीं हैं। उसके बाद ये बात कही जाए कि डार्क एज वाला जो कॉन्सेप्ट है इसको किस किस आधार पे आप इसको नेगेट कर सकते हैं, बहुत सारे इतिहासकार इसको क्यों कहते हैं कि ये सही नहीं है। तो एक तो अर्ली मिडल एज का जो पीरियड आता है, जो पहले वाला पीरियड है फिफ्थ सेंचुरी से लेकर टेंथ और इलेवेंथ सेंचुरी तक का जो टाइम है, वो जो अर्ली मेडिवल एज जो है उसमें भी एक Renaissance हुआ था, उसमें भी एक पुनर्जागरण हुआ था। कब हुआ था? चार्ल्स मैगन जो एम्परर हुए हैं, जो कि उस समय फ्रैंकिश किंग हुआ करते थे, फ्रांस के राजा हुआ करते थे, इसके इन्होंने रोम को, रोम का खुद को एम्परर घोषित किया था। सबसे पहले मैंने आपको होली रोमन एम्पायर के टाइम पे भी इनके बारे में पढ़ाया था कि इन्होंने अपने आप को रोम का एम्परर घोषित किया और रोमन सिविलाइजेशन को फिर से, Roman एम्पायर के कल्चर को, उसकी लेगेसी को फिर से जागृत करने की कोशिश की थी, उसको पुनर्जीवन देने की कोशिश करी थी कि हम रोम की सभ्यता को फिर से एक तरीके से उठाएंगे। तो इन्होंने पूरे लैटिन टेक्स्ट जो थे पुराने जो सर्वाइव थे उनको फिर से खोजा और उनको फिर से रीराइट करवाया, और जो पुरानी जो रोमन आर्ट थी उसको इन्होंने पैट्रोनेज दी। उसके बाद आप ना केवल चार्ल्स मैगन ने, ओटो द ग्रेट जो राजा हुए हैं, जर्मनी किंग हुए हैं, उन्होंने खुद को, उनको रोमन एम्परर बनाया गया था, होली रोमन एम्पायर का एम्परर बनाया गया था। उसके बाद आने वाले समय में जो आगे के राजा हुए, फेडरिक सेकंड जो हुए हैं, फेडरिक द ग्रेट, उन्होंने भी अच्छा राजा माना जाता है, उन्होंने भी आर्ट और आर्किटेक्चर और पूरे के पूरे फिलोसॉफी को काफ़ी पैट्रोनेज दी। तो बहुत सारे इतिहासकार उन चीज़ों को गिनाते हैं और उनका एग्जाम्पल देते हैं कि आप उन चीज़ों को भी देखिए, ऐसा नहीं है कि पूरा का पूरा ही टाइम जो है उसको आप अंधकार युग का दर्जा दे दें, ये बात गलत है। तो अगर आप उस समय के टेक्स्ट को पढ़ेंगे, रिलीजियस टेक्स्ट भी आपको मिलेंगे, मेडिसिन रेमेडीज के बारे में भी आपको टेक्स्ट मिलेंगे, आपको साइंटिफिक डिस्कवरीज भी दिखेंगी, आपको गैलीलियो हो या कोपरनिकस हो, ये लोग दिखते तो हैं ही ना, यहाँ पे आगे चल के आपको न्यूटन जैसे लोग भी दिखते हैं। ऐसा नहीं है कि उनकी थ्योरीज वो एकदम ही उनको छापने ही नहीं दिया गया और उनको जला दिया गया, उनको उनके काम को बिल्कुल ही आप ढूंढ नहीं सकते। तो बहुत डेवलपमेंट भी हुआ है। हाँ, ये बात है कि चर्च का दबाव होता था, लेकिन ऐसा नहीं है कि सारी की सारी चीज़ों पे ही चर्च का दबाव होता था। हर एक जो डिस्कवरी है वो चर्च से रिलेटेड तो नहीं होती। तो बहुत सारी ऐसी डिस्कवरीज हैं जो उस समय पे हुई हैं, बहुत सारे ऐसे आविष्कार हुए हैं, तो उनको आप बिल्कुल ही दरकिनार नहीं कर सकते और पूरे के पूरे पीरियड को आप ऐसा नहीं कह सकते कि वो एक डार्क एज थी। तो ये इन इतिहासकारों का मानना है। उसके बाद जो ये पीरियड खत्म हुआ, उसके बाद पीरियड आता है Renaissance का, पुनर्जागरण काल आता है। इसको फोर्टीन सेंचुरी से लेकर सेवनटीन सेंचुरी के बीच का जो टाइम है, इसके बारे में मैं सेपरेटली वीडियो बनाऊंगा, अगला वीडियो इसी के बारे में होगा। और ये Renaissance का जो पीरियड है, ये, ये जो डार्क एज का जो पीरियड है उसके बाद का पीरियड है। तो Renaissance एकदम से एक दिन ही तो शुरू नहीं हो गया होगा, उसमें भी एक टाइम लगा होगा, वो भी एक चरणों में शुरू होने वाली चीज है। तो फोर्टीन सेंचुरी से उसको माना जाता है, लेकिन धीरे धीरे पहले से शुरू हो गया था। तो किसी भी युग को पूरी तरीके से डार्क एज कहना भी सही नहीं है, लेकिन एक पीरियड था जिसमें एक अनस्टेबिलिटी का टाइम था, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी थी, चर्च का डोमिनेंस ज़्यादा था, इस बात से आप बिल्कुल एग्री करेंगे और ये बात सही है। सिविल वॉर्स चल रहे थे और क्या बोलते हैं एक्सटर्नल वॉर्स भी चल रहे थे, धर्म की अपनी डोमिनेंस बढ़ाने के लिए यहाँ पे इस्लाम वर्सेस क्रिश्चियनिटी भी बहुत लंबे समय तक चला है, इसीलिए इसको एक बुरा वक्त बोल सकते हैं यूरोप का। उसके बाद Renaissance शुरू हुआ, पुनर्जागरण पीरियड हुआ, रीजनिंग की बात की गई, क्रिश्चियनिटी में भी रिफॉर्म्स आए, प्रोटेस्टेंट रिफॉर्म्स हुए, जिसमें मार्टिन लूथर के टाइम पे ये प्रोटेस्टेंट रिफॉर्म्स हुए, इनके 95 थीसिस, और इसके ऊपर भी मैं अगला वीडियो उस पर बनाऊंगा जब ये वीडियो आपका हो जाएगा। Renaissance के बाद हम पुनर्जागरण पीरियड के बाद ईसाई धर्म सुधार आंदोलन के बारे में पढ़ेंगे। ईसाइयों के बारे में हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, क्रिश्चियनिटी रिलीजन जो है उसको हम ऑलरेडी पूरा डिटेल में कवर कर चुके हैं, तो वो वीडियो भी आप जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं रिलीजन के वाली सेक्शन में। उसके बाद जब ये एज ऑफ इनलाइटनमेंट भी आता है 17 से 18 सेंचुरी के बीच में, मतलब जस्ट आफ्टर ये जो आपका Renaissance का पीरियड है उसके बाद इनलाइटनमेंट का दौर आता है। तो पूरा का पूरा यूरोप जो है वो मेडाइवल पीरियड से लेके, हमने देखिए पहले से एंशिएंट पीरियड से पढ़ा है, रोमन एम्पायर का इतिहास पढ़ा, उसके बाद हमने बाइजेंटाइन वगैरह पढ़ा, होली रोमन एम्पायर पढ़ा, मेडाइवल पीरियड किस तरीके से डार्क एज रहा है कुछ हद तक उसको पढ़ा, और अब हम आने वाले वीडियोज में इन सभी चीज़ों पर चर्चा करेंगे कि Renaissance क्या था, इनलाइटनमेंट का दौर क्या था, रिफॉर्मेशन क्या था, इन सभी चीज़ों को पढ़ेंगे। तो होपफुली आपको चीज़ें अच्छी लग रही होंगी। अगर आपको वीडियोज़ अच्छे लग रहे हैं तो आप चैनल के साथ जुड़े रहिएगा, वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बाकी सभी प्लेटफॉर्म्स के भी चैनल के साथ जुड़ जाइएगा, जिसमें आप Instagram पे आप मुझसे पर्सनली भी बात कर सकते हैं। अगर आपको कोई डाउट हो किसी वीडियो से रिलेटेड, कुछ आपको बातचीत करनी हो तो यहाँ पे जुड़ सकते हैं। Telegram पे आप मुझसे इन वीडियोस की पीडीएफ और वीडियोस के लिंक जो हैं वो ले सकते हैं। So thank you so much for watching this video. Have a good day, see you next lecture.